हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल। मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि वीडियो को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, आज हम फिर आए हुए हैं अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। तो चलिए आप लोगों का अधिक समय न लेते हुए आ जाते हैं अपने टॉपिक पर। कहते हैं कि सावन का माह बहुत पवित्र माह माना जाता है। सावन का मास भोलेनाथ को समर्पित है। सावन के महीने में जो लोग श्रद्धापूर्वक भोलेनाथ की पूजा अर्चना करते हैं, भोलेनाथ उन पर प्रसन्न होते हैं। भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए भोले भोलेनाथ जी के कुछ मंत्र अवश्य पढ़ने चाहिए, उससे भोलेनाथ खुश होते हैं और व्यक्ति की तमाम तरह की परेशानियों से व्यक्ति को निजात मिलता है। जैसे कि तमाम तरह के कष्ट, कोई बीमारी, दुख तकलीफ, जो भी चीज़ें हैं, अगर आप श्रद्धापूर्वक भोलेनाथ जी को जल अर्पित करते हैं और उनके मंत्रों का उच्चारण करते हैं तो भोलेनाथ अवश्य ही आपकी मनोकामना को पूर्ण करते हैं। इसलिए दोस्तों, सावन में हम सभी को भोलेनाथ जी की पूजा अवश्य करनी चाहिए और सावन के बजाय हमेशा जितना ज़्यादा हो सके हम सभी को भोलेनाथ जी के मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। भोलेनाथ जी के मंत्रों का उच्चारण करने से नेगेटिविटी भी दूर होती है और मन पवित्र रहता है। तो चलिए दोस्तों, यह रही कुछ बातें जो कि हम सभी को सावन मास में तो करना ही करना चाहिए। बाकी हमारे बहुत से साथी ऐसे हैं जो हर सोमवार को भोलेनाथ जी की पूजा और व्रत करते हैं। दोस्तों, अब हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।